Hare Krishna, Radhe Radhe. Happy life with Kanha ji की आज की इस वीडियो में हम आने वाले हरियाली तीज के विषय में चर्चा करेंगे। हरियाली तीज का त्यौहार कब मनाया जाएगा, इसमें हमें कैसे पूजा करनी है, क्या कुछ विशेष बातें हैं जिनका हमें इस दिन ध्यान रखना चाहिए, ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। सावन माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया के दिन हर साल हरियाली तीज का पर्व मनाया जाता है। हरियाली तीज का पर्व बहुत ही विशेष होता है। माता पार्वती की पूजा इस दिन की जाती है। माता पार्वती और भगवान शिव की पूजा करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। कहा जाता है कि जो कुमारी कन्याएं हरियाली तीज के दिन व्रत करती हैं या भगवान शिव और माता पार्वती की विशेष पूजा करती हैं, उनका विवाह जल्दी हो जाता है, उन्हें मनचाहा वर मिलता है और उनका वैवाहिक जीवन सुखी बनता है। हरियाली तीज को भगवान शिव और माता पार्वती के मिलन के पर्व के रूप में मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि इसी दिन भगवान शिव ने माता पार्वती को अपनी अर्धांगिनी के रूप में स्वीकार किया था। इस वर्ष हरियाली तीज का यह त्यौहार 31 जुलाई को मनाया जाएगा। तृतीया तिथि का आरंभ 31 जुलाई सुबह दो बजकर उनसठ मिनट से होगा, जिसका समापन 1 अगस्त की सुबह चार बजकर अट्ठारह मिनट पर होगा। तो उदय तिथि में रहने के अनुसार 31 जुलाई रविवार को ही हरियाली तीज का पर्व मनाया जाएगा। हरियाली तीज के दिन निर्जला व्रत किया जाता है, बायना निकाला जाता है, माता पार्वती की विशेष पूजा की जाती है। इस दिन हरे रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। व्रत रखने से एक दिन पहले ही खुद भी मेहंदी लगाएं और माता पार्वती को भी मेहंदी अर्पण करें। हरियाली तीज की पूजा का समय प्रदोष काल में होता है। प्रदोष काल में हरियाली तीज की पूजा की जाती है तो पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा रविवार शाम छः बजकर तैंतीस मिनट से रात आठ बजकर इक्यावन मिनट के बीच। इस शुभ मुहूर्त में आप हरियाली तीज की पूजा करें, व्रत की कथा पढ़ें, माता पार्वती और भगवान शिव की विशेष रूप से इस दिन पूजा करें। जब आप हरियाली तीज की कथा सुन रहे हैं तो एक बात का विशेष ध्यान रखें। जब आप कथा सुनना प्रारंभ करें उससे पहले अपने हाथ में थोड़े से अक्षत और एक फूल ले लें। खाली हाथ कथा ना सुने। अक्षत यानी बिना टूटे हुए चावल, अखंडित चावल और एक फूल हाथ में लेकर ही आप व्रत की कथा सुनें। इस दिन अखंडित चावल की खीर का भोग माता पार्वती और भगवान शिव को विशेष रूप से लगाया जाता है। अखंडित चावल की खीर का भोग लगाने से माता पार्वती प्रसन्न होती हैं और अखंड सौभाग्य का वरदान देती हैं। वैसे तो इस दिन निर्जला व्रत किया जाता है, लेकिन जो लोग पूरे दिन का निर्जला व्रत नहीं कर पाते हैं वे शाम की पूजा के बाद कुछ फलाहार ले सकते हैं। कुछ घरों में इस दिन व्रत नहीं किया जाता है, केवल वायना निकाला जाता है। तो जैसे आपके घर की रीति है उसी हिसाब से आप हरियाली तीज की पूजा करें। अगर आपके यहाँ व्रत रखने का विधान है तो व्रत करें, अगर केवल बायना निकालने का विधान है तो केवल बायना निकालें। निकालने के बाद परिवार की किसी सुहागिन महिला को बायना दे और उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। एक बात का ध्यान रखें कि यह बायना आपको ससुराल पक्ष की ही किसी सुहागिन महिला को देना है। इसमें आप अपनी सास को दे सकती हैं, ननंद को दे सकती हैं, जिठानी को दे सकती हैं। लेकिन अगर आपके पास में कोई नहीं है तब क्या करें?
देखिए, अगर ऐसी समस्या आपके साथ हो जाती है कि जिसे आपको वायना देना है वह महिला आपके पास नहीं है, कोई भी बड़ी महिला आपके पास घर पर नहीं है, तब आप फ़ोन करें और उनका आशीर्वाद फ़ोन पर ही प्राप्त कर लें। वायना निकालने के बाद, पूजा करने के बाद आप माता पार्वती से प्रार्थना करें कि वे आपके पति को हर संकट से दूर रखें, उनकी हर तरह से रक्षा करें। हरियाली तीज का त्यौहार, हरियाली तीज का यह व्रत विशेष रूप से पति की लंबी आयु और उसकी सुख समृद्धि के लिए रखा जाता है। अब जान लेते हैं कि हरियाली तीज के व्रत का हम पारण कैसे करें। देखिए, हरियाली तीज के व्रत का पारण अगले दिन किया जाता है। अब क्योंकि इस बार हरियाली तीज का यह व्रत रविवार को पड़ रहा है, अगले दिन सोमवार है, तो आप लोगों का सोमवार का भी व्रत होगा, सावन का सोमवार है, तब ऐसे में हम पारण कैसे करेंगे। देखिए, सबसे पहले उठकर आप अगले दिन अपना पूजा पाठ कर लें और माता पार्वती को धन्यवाद करें कि उन्होंने आपके व्रत को निर्विघ्न पूरा किया। इसके बाद आप हरियाली तीज के व्रत का पारण करें। अगर आपका सोमवार का व्रत है तब आप किसी भी फल से आप इस व्रत का पारण कर लें और माता पार्वती से अपने पति की लंबी आयु और उसकी सुख समृद्धि के लिए प्रार्थना करें। इस व्रत का पारण करने के बाद आप सोमवार का व्रत आरंभ करें, सोमवार के व्रत का संकल्प करें, एक व्रत का पारण करें तभी दूसरा व्रत आप शुरू करें। देखिए, हरियाली तीज में ऐसा कोई विधान नहीं है कि आपको अन्न खाकर ही इस व्रत का पारण करना है, आप फल खाकर भी इस व्रत का पारण कर सकते हैं। इसीलिए आप हरियाली तीज के व्रत का पारण भी आसानी से कर लेंगे और आपका सोमवार का व्रत भी भंग नहीं होगा। अब जान लेते हैं कुछ ऐसी बातें जिन्हें हरियाली तीज के दिन आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। सबसे पहली बात, इस दिन आपको काले नीले सफ़ेद रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। भूल कर भी इस दिन काले नीले सफ़ेद रंग के कपड़े ना पहनें। हरियाली तीज के दिन आप सोलह श्रृंगार करें, सुंदर सुंदर कपड़े पहनें। इस दिन हरे रंग के कपड़े और हरे रंग की चूड़ियाँ पहनना बहुत ही शुभ माना जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, हरियाली तीज का व्रत पति की उन्नति और पति की लंबी आयु के लिए रखा जाता है। तो इस दिन कोशिश करें कि आप अपने पति से किसी भी बात पर झगड़ा ना करें। अगर आपने पूरे दिन व्रत किया, विधि विधान से पूजा की, लेकिन शाम को होते होते आपने झगड़ा कर लिया, तो आपकी व्रत पूजा का कोई भी मतलब नहीं रह जाएगा, आपका सारा किया पूजा पाठ व्यर्थ हो जाएगा। तो इस बात का आप हरियाली तीज के दिन या किसी भी विशेष पूजा पाठ के दिन, व्रत के दिन इस बात का ध्यान रखा करें कि उस दिन घर में झगड़ा ना हो। आज की इस वीडियो में हमने हरियाली तीज के बारे में जाना। आज की इस वीडियो को यहीं पर रोकती हूँ। हरे कृष्णा, राधे राधे।